नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Danapur के विधायक रीतलाल यादव से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है। उनकी मां सुमित्रा देवी का बीती शाम को निधन हो गया। इलाज के दौरान पटना के एक निजी अस्पताल में उनका निधन हुआ है। पारस हॉस्पिटल में उन्हें लेकर जाया जा रहा था, जहां निधन हो गया उनका। 10 जुलाई शाम साढ़े सात बजे उनके पारिवारिक सूत्रों के अनुसार ये समय बताया गया है। वहीं सुमित्रा देवी लगभग 80 वर्ष की थी और बुधवार को दोपहर के बाद अपने कोथवा गांव स्थित घर में उनकी तबीयत अचानक से खराब हो गई, जिसके बाद उन्हें पारस हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान मृत्यु हो गई। वे अपने पीछे पूरा परिवार छोड़ गई हैं। उनके निधन पर यहां पूरे क्षेत्र में शोक की लहर दौड़ गई है। इसकी खबर मिलते ही विधायक रीतलाल यादव के कोथवा गांव स्थित घर पर शोक संवेदना व्यक्त करने वाले शुभचिंतकों और समर्थकों का तांता लगा हुआ है। सुमित्रा देवी के छोटे बेटे पिंकू राय ने बताया कि आज माताजी से बात हुई थी, वे बिल्कुल ठीक थी। माताजी प्रतिदिन दोपहर में अपने आसपास लोगों से और पोता-पोती से बातचीत करती थी। आज भी ऐसा ही हुआ, लेकिन शाम में अचानक उनकी तबीयत तबीयत खराब हो गई और उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करना पड़ा। वहीं वहां पर मौजूद लोगों ने बताया कि आरजेडी विधायक रीतलाल यादव की वयोवृद्ध आदरणीय माता सुमित्रा देवी जी का उम्र लगभग 80 साल था। उपस्थित लोगों ने बताया कि फरवरी महीने में विधायक रीतलाल यादव के पिताजी मुखिया रामाशीष राय का भी निधन हो गया था। तो अब रीतलाल यादव के सर से पहले तो पिता का साया उठा और अब मां का भी उठ गया है। कोथवा गांव के लोगों ने रीतलाल यादव की मां सुमित्रा देवी के निधन पर शोक जताया है। उन्होंने कहा, मां को खोने से बड़ा कोई नुकसान नहीं है। वह एक दयालु, करुणामयी, स्नेह करने वाली मां थी। बिहार की राजधानी पटना से सटे Danapur में एक नाम हमेशा सुर्खियों में रहता है और वो है रीतलाल यादव। कई सालों से जेल में बंद रहने के बाद भी पूरे इलाके में इस बाहुबली का वर्चस्व आज भी कायम है और इनके बिना Danapur और उसके आसपास की राजनीति संभव नहीं है। रीतलाल यादव पर बीजेपी नेता सत्यनारायण सिन्हा की हत्या का संगीन आरोप है। इसके अलावा रीतलाल यादव के दूसरे अपराधों की फेहरिस्त काफी लंबी है, जिस वजह से वो कई सालों से जेल में ही बंद है। हफ्ता वसूली, अवैध जमीन कब्जा और रंगदारी रीतलाल यादव का मुख्य पेशा है और इसी वजह से पूरे राज्य में उनके नाम का दहशत रहा है। रीतलाल यादव पर जेल में रहकर ही इन सभी गोरख धंधे और गैर कानूनी कामों को अंजाम देने का आरोप भी लगता रहा है। रीतलाल यादव भले ही कई सालों से जेल में बंद रहे हों, लेकिन बिहार में उसके गुर्गे उनके नाम पर वसूली का धंधा अभी भी करते हैं। बीते साल रीतलाल यादव के गुर्गों ने एक कोचिंग संस्थान के मालिक से एक करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी थी। गुर्गों को पैसे देने से इनकार करने पर कथित तौर पर जेल से ही रीतलाल यादव ने संस्थान मालिक को पैसे नहीं देने पर अंजाम भुगतने की धमकी भी दी थी। इतना ही नहीं, एक डॉक्टर को बंद लिफाफे में जिंदा कारतूस भेजकर भी रंगदारी मांगने का आरोप रीतलाल यादव और उनके गुर्गों पर है। डॉक्टर से रीतलाल यादव के गुर्गों ने कारतूस भेजने के बाद 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी थी। हत्या, हत्या की धमकी, डकैती और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे आपराधिक कृत्यों में नाम आने के बाद 4 सितंबर 2010 से ही रीतलाल यादव ज्यादातर समय जेल में बंद हैं।
पटना की बेऊर जेल में बंद रीतलाल यादव के वहीं से धंधा चलाने और रंगदारी मांगने के कई आरोपों के बाद उन्हें वहां से हटाकर भागलपुर के केंद्रीय कारागार में ट्रांसफर कर दिया गया था, जहां उन्हें उच्च श्रेणी की जेल में रखा गया था और जेल प्रशासन पर कई तरह की सुविधाएं देने का आरोप भी लगा था। साल 2012 में प्रवर्तन निदेशालय ने रीतलाल यादव के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के तहत केस दर्ज किया था, जिसके बाद उन्हें जेल जाना पड़ा। वे कई सालों से पटना की बेऊर जेल में बंद थे। 2020 में कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान ही पटना हाईकोर्ट ने उन्हें इस मामले में तय सजा से ज्यादा समय तक ट्रायल के दौरान ही सजा काट लेने की वजह से जमानत पर रिहा करने का आदेश जारी किया था। जमानत पर बाहर आते ही रीतलाल यादव ने एक बार फिर अपना शक्ति प्रदर्शन किया और लॉकडाउन के दौरान ही 30 से 40 गाड़ियों का काफिला लेकर अपने समर्थकों के साथ अपने क्षेत्र हाथी खाना मोड़ के पास जुट गए। सरकारी आदेशों का उल्लंघन करने के आरोप में रीतलाल यादव समेत करीब 100 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। जेल से बाहर रहने पर यह बाहुबली दानापुर और उसके आसपास के क्षेत्रों में किसी भी पार्टी का राजनीतिक पासा पलट देने का दमखम रखता है। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।